प्रश्न देखकर चौंक गए ना? क्या आप जानते हैं कि जन्म लेने से पहले ही हमने शिवाम्बु चिकित्सा का उपयोग किया है? सदियों से पहले यह साबित हुआ है कि विकसनशील भ्रूण यानी गर्भ अपने फेफड़े बनाने के लिए एम्यूनेटिक द्रव्य का उपयोग करता है। जो गर्भाशय के अंदर जो भ्रूण होता है वो अपने श्वसन पथ के माध्यम से इस एम्यूनेटिक फ्लूइड को फेफड़ों में खींचता है, यानी जो गर्भाशय के अंदर जो गर्भजल होता है वो खींचता है। और इस एम्यूनेटिक द्रव के बिना फेफड़ों का विकास होना संभव नहीं है, ये विज्ञान भी मानता है। अब ये जो गर्भजल है वो क्या है? इस गर्भजल का जो मुख्य द्रव्य है वो भ्रूण का मूत्र ही होता है, यानी जो एम्यूनेटिक फ्लूइड जो गर्भाशय के अंदर होता है उस गर्भ का, उस भ्रूण का ही मूत्र होता है जिससे एम्यूनेटिक फ्लूइड बनता है। तो गर्भाशय में भ्रूण पर की गई किसी भी सर्जरी का कोई निशान तक नहीं रहता है, ऐसा नया संशोधन कहता है। एक मिस्टर विलियम पुल नाम के एक बड़े साइंटिस्ट है, उन्होंने एक किताब लिखी है हार्ट ऑफ हीलिंग। उसमें वो कहते हैं, उनको आश्चर्य लगा कि जब गर्भ के अंदर कोई गर्भ है, है ना, गर्भाशय के अंदर जब एक गर्भ है, उसके ऊपर कोई मतलब माँ के पेट के अंदर ही अगर कोई सर्जरी करनी पड़े तो जब वो सर्जरी की जाती है तो उस सर्जरी का व्रण भी नहीं बचता है। लेकिन एक बार बच्चा जन्म लेने के बाद, यानी गर्भाशय से बाहर आने के बाद कोई सर्जरी की तो ज़िंदगी भर के लिए व्रण रहते हैं। तो साइंटिस्ट आश्चर्य थे कि गर्भाशय के अंदर जब ये सर्जरी की तो उसके व्रण क्यों नहीं बचते हैं, और जन्म लेने के बाद के बाद जब शरीर के ऊपर जब ये सर्जरीज की जाती है तो उसके व्रण क्यों बचते हैं? क्योंकि उसका कारण यह है कि गर्भजल के अंदर जो मूत्र है वो इस तरह की चीज़ों का व्रण भी नहीं रहने देता है। तो यूरिया अम्यूनेटिक द्रव्य का एक घटक भ्रूण की सभी प्रकार की चोटों को ठीक करने में मदद करता है। आज के समाज में तथाकथित जो वैज्ञानिक है, जो धार्मिक लोग हैं, वो मूत्र को छूने या पीने से मना करते हैं। स्वमूत्र विषयक हानिकारक सिद्धांत, अस्वीकार्य सिद्धांत आदि घृणित वातावरण उत्पन्न करते हैं।
उन्हें समझना चाहिए कि इंसान गर्भ अवस्था के दौरान ही मूत्र पीता है। भ्रूण को अन्य पोषक तत्वों के साथ-साथ मूत्र से भी पोषण मिलता है। भ्रूण के चारों ओर लिपटी एक पतली झिल्ली जैसी जो अवकल कहा जाता है, जिसमें भ्रूण तैरता है, वह वही गर्भजल पीता है और उसी में पेशाब करता रहता है। इससे पता चलता है कि यह तरल पदार्थ जो गर्भजल है वह मूलतः भ्रूण का ही मूत्र है, वो गर्भ का ही मूत्र है। तो उपरोक्त तथ्य से यह स्पष्ट हुआ कि जन्म के बाद ही नहीं बल्कि भ्रूण अवस्था में, यानी माँ के पेट में जब हम थे, गर्भ अवस्था में ही मूत्र पीना मनुष्य का प्राकृतिक या दैवीय गुण है। तो इसलिए हम कहते हैं जन्म से पहले तो आप shivambu पान कर चुके हो, तो जन्म लेने के बाद है ना shivambu लेने में क्या दिक्कत है, क्योंकि आपसे ही शरीर से बहने वाला ये पानी से ही आपका शरीर बना है। तो जिस पानी से शरीर बना है उसी पानी का उपयोग करके इसकी मरम्मत भी की जा सकती है। तो बहुत हैरान न रहे, आपने ऑलरेडी माँ के पेट में इसका उपयोग किया है, अभी उपचार करना शुरू करें और अपने जीवन को स्वास्थ्य संपन्न बनाएं।